Hi guys welcome to I C S C ten so this is Aadrika and आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं कि जैसा कि तुम्हारी अभी भी DatesHeet आ गई है, ठीक है, तो तुम्हारे पेपर जो है वो ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं, तो इसीलिए मैं अभी एक ये शॉर्ट वीडियो है, अभी एक डिटेल वीडियो बनाऊंगी तो उसमें मैं बता दूंगी तुम्हें क्या क्या, कौन कौन से दिन क्या क्या चीज़ प्रिपेयर करनी है, ठीक है। बस जस्ट अभी के लिए देख लो कि तुम्हारा कब से तुम्हारे पेपर स्टार्ट हो रहे हैं और कौन कौन से दिन तुम्हारा पेपर है, ठीक है। और बाकी ये तुम्हारी कितनी तुम्हें लीव मिली है तो ये सब एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं, बाकी फिर हम एक डिटेल वीडियो में देखेंगे सारी चीज़ें, ठीक है। तो तुम्हारा जो तुम्हारे पेपर्स हैं वो ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी स्टार्ट हो रहे हैं और मतलब जो टाइम है तुम्हारी इलेवन ए एम सबकी टाइमिंग है। और मतलब जैसे तुम्हारे बाकी सब्जेक्ट्स का जो ड्यूरेशन है वो टू आवर्स है, एक्सेप्ट जो तुम्हारे अगर तुम आर्ट के स्टूडेंट हो तो उसका टाइम ज़्यादा है, थ्री आवर्स। और देखो मैथमेटिक्स में है वो तुम्हारे two point five hours and जो तुम्हारी हिंदी है उसके लिए थ्री आवर्स मिलेंगे तुम्हें, बाकी सारे पेपर्स तुम्हारे टू आवर्स के ही हैं। आर्ट्स एंड हिंदी जो है वो तुम्हारा वो तुम्हारा थ्री आवर्स का है और मैथमेटिक्स का टू पॉइंट फाइव आवर्स का है, ठीक है। और तुम्हारे ट्वेंटी फर्स्ट फेब से स्टार्ट हो रहे हैं, तो ट्वेंटी फर्स्ट फेब मतलब तुम्हारा पेपर है जो फर्स्ट पेपर है English paper one, that is English language, और वो टू आवर्स का है। उसके बाद तुम्हारा जो नेक्स्ट पेपर है that is February twenty three को है, ठीक है, यानी तुम्हें एक, एक वन डे की लीव मिल रही है, ठीक है, जो कि तुम्हारा इंग्लिश लिटरेचर का पेपर है वो भी टू आवर्स का है, ठीक। उसके बाद तुम्हारे जो नेक्स्ट पेपर है वो है ट्वेंटी सिक्स फरवरी को, यानी जिसे तुम हिस्ट्री सिविक्स का पेपर कहते हैं, एच सी जी पेपर वन, वो पेपर है तुम्हारा, और जिसमें तुम्हें टू डेज़ की लीव मिल रही है, ठीक है। उसके बाद तुम्हारा जो नेक्स्ट पेपर है हिस्ट्री एंड सिविक्स के बाद वो है ट्वेंटी एट फरवरी को, यानी ज्योग्राफी का पेपर है, H C ji paper two, और ये भी तुम्हारा टू आवर्स का है एंड इसमें तुम्हें वन डे की लीव मिल रही है, ठीक है, ट्वेंटी सेवन की लीव मिली है, ट्वेंटी एट को तुम्हारा पेपर है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो तुम्हारा पेपर है, अगर तुम आर्ट के स्टूडेंट हो तो अगर तुमने ऑप्शनल में आर्ट ऑप्ट कर रखी है तो, तो वो ट्वेंटी नाइन फरवरी को तुम्हारा आर्ट का पेपर वन है, ठीक है। आर्ट के तुम्हारे फोर पेपर्स हैं टोटल, तो वो तुम्हारा पहला जो पेपर है वो ट्वेंटी नाइन फरवरी को है, ठीक है, जो कि थ्री आवर्स का है। उसके बाद तुम्हारा मार्च फर्स्ट को, ठीक है, वो तुम्हारा जो लैंग्वेज वाला पेपर होता है वो है। सेकेंड लैंग्वेज जो तुमने ऑप्ट करी है या फिर ये मॉडर्न फॉरेन लैंग्वेजेस अगर तुम्हारे इसमें से कोई सब्जेक्ट है तो उसका पेपर लगा है जो कि थ्री आवर्स का होगा। उसके बाद तुम्हारा नेक्स्ट पेपर जो है वो है मंडे, यानी March four science paper one, यानी फिजिक्स का पेपर तुम्हारा है फोर्थ मार्च को, जो कि टू आवर्स का होगा, ठीक है। और अगर तुम ये तुम्हारे पास सेकेंड लैंग्वेजेस और ये मॉडर्न फॉरेन लैंग्वेज है तो उसके हिसाब से तुम्हें तुम्हारे थ्री डेज़ का गैप मिल रहा है।
सॉरी इसमें टू डेज़ का गैप मिल रहा है। और अगर तुम्हारा आर्ट तुम्हारे पास है तो उसके लिए तुम्हें, और अगर तुम्हारे पास आर्ट है तो उसके लिए तुम्हें थ्री डेज़ का गैप मिल रहा है। और अगर तुम्हारे पास आर्ट ना, आर्ट भी नहीं है और ना ही तुम्हारे पास ये कोई लैंग्वेज वाला पेपर है तो उस हिसाब से तुम्हें फोर डेज़ का गैप मिल रहा है फिजिक्स वाले पेपर में, ठीक है। फिर नेक्स्ट पेपर है इकोनॉमिक्स का। अगर तुम्हारे पास कॉमर्स वाले सब्जेक्ट्स हैं, मतलब तुम कॉमर्स स्ट्रीम से हो तो उसके बाद तुम्हारे इकोनॉमिक्स वाले सब्जेक्ट होंगे, तो वो सिक्स मार्च को तुम्हारा इकोनॉमिक्स का पेपर है जो कि टू आवर्स का है, ठीक है। फिर उसके बाद तुम्हारा सेवन्थ मार्च का पेपर है आर्ट पेपर टू, अगर तुम आर्ट के स्टूडेंट हो, और ये भी थ्री आवर्स का होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट पेपर तुम्हारा दैट इज़ ऑफ केमिस्ट्री, यानी साइंस पेपर टू, जो कि इलेवेंथ मार्च को है, इलेवेंथ मार्च को, ठीक है। फिर उसके बाद तुम्हारा थर्टीनथ मार्च का पेपर है जो कि तुम्हारा ग्रुप थर्ड इलेक्टिव, यानी कि जो तुमने ऑप्शनल सब्जेक्ट ले रखा है, या कंप्यूटर एप्लीकेशंस वगैरह, या इन्वायरमेंटल एप्लीकेशंस, फैशन डिज़ाइनिंग, ठीक है, तो म्यूज़िक, योगा वगैरह जो तुम्हारा सब्जेक्ट है, तो ये वाला पेपर है उस दिन, ठीक है। और ये तुम्हारे टू आवर्स और थ्री आवर्स का जिस हिसाब से तुम्हारा है वो होगा। फिर उसके बाद तुम्हारा फिफ्टींथ मार्च को मैथमेटिक्स का पेपर है जो कि टू पॉइंट फाइव आवर्स का है, ठीक है। फिर सिक्सटीन्थ मार्च को तुम्हारा आर्ट पेपर थ्री है जो कि थ्री आवर्स का होगा। फिर उसके बाद एटीन्थ मार्च को तुम्हारा पेपर है जिसका बायोलॉजी साइंस पेपर थ्री, ठीक है। और अगर तुम्हारे पास आर्ट्स हैं तो फिर तुम्हारा आर्ट्स होगा, वरना तुम्हें मैथमेटिक्स के बाद तुम्हारा सीधे बायोलॉजी है और उसमें तुम्हें मिल रही है टू डेज़ की गैप, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो पेपर है दैट इज़ हिंदी, जो कि ट्वेंटी मार्च को है और थ्री आवर्स का पेपर है, ठीक है, थ्री आवर्स का पेपर है। उसके बाद तुम्हारा ट्वेंटी टू मार्च को इन्वायरमेंटल साइंस का पेपर है टू आवर्स का। फिर ट्वेंटी सेवन्थ मार्च को कमर्शियल स्टडीज़ का है और जो कि टू आवर्स का है। और फिर ट्वेंटी एट्थ मार्च को तुम्हारा आर्ट पेपर फोर है, अगर तुम्हारे पास आर्ट है तो उसका, ठीक है। तो लिखा है कि, और बाकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन लिखी, नोट्स लिखा है कि मतलब जो तुम्हें टाइम टेबल मिला है और जो तुम्हें टाइम टेबल मिला है उसमें तुम्हें फिफ्टीन मिनट्स एडिशनल टाइम मिलेगा to read the question paper, ठीक है, ताकि तुम क्वेश्चन पेपर समझ सको। और मतलब तुम्हें जैसे इलेवन ए एम पे तुम लिखना स्टार्ट कर दो, इसीलिए तुम्हें टेन फोर्टी फाइव पे पेपर मिल जाएगा, ठीक है, ताकि फिफ्टीन मिनट्स तुम अपना पेपर अच्छे से रिवाइज कर देख सको, पढ़ सको और सारे क्वेश्चन समझ सको। उसके बाद तुम इलेवन ए एम से अपनी स्टार्ट कर सको भाई एग्जाम, ठीक है। तो फिर ये था तुम्हारी डेट शीट और तुम्हारी ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी से स्टार्ट है और ट्वेंटी एट्थ मार्च को ख़त्म है, अगर तुम आर्ट के स्टूडेंट हो या तुम्हारे पास ये सब्जेक्ट्स हैं। और बीच बीच में तुम्हें गैप भी मिलता रहेगा। अगर सपोज करो जैसे तुम्हारा कोई सब्जेक्ट तुम्हारा नहीं है, जो तुम नहीं ऑप्ट कर रखा, तो उसकी भी तुम्हें लीव मिल जाएगी, ठीक है। तो तुम उस दिन भी प्रिपरेशन कर सकते हो। इसका एक डिटेल वीडियो बनाएंगे, ठीक है, जिसमें हम सारी चीज़ें देखेंगे कि कौन से दिन तुम्हें क्या चीज़ प्रिपेयर करनी चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए तब तक के लिए बाय, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। All the best.